हेलो नमस्ते, वेलकम और welcome back to the educational channel of botany Adda में आप सभी का स्वागत है। और आज हम लोग देखने वाले हैं M.Sc 1st Semester Botany Paper-4 के जो है वो most important question. So video के एंड तक बने रहिएगा। जैसा कि आप लोगों ने कहा कि पेपर फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ सभी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए, तो मैंने आप लोगों को एक एक करके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर दिए हैं और सेपरेट Playlist भी बना दी है। अभी आप लोगों के एग्ज़ाम को टाइम भी है, लेकिन आप लोगों ने डिमांड रखी थी तो मैंने आपका सारा काम जो है वो ख़त्म कर दिया है। बस अब आप लोगों को इन सारे क्वेश्चन को अच्छी तरह से प्रिपेयर कर लेना है, बाकी कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। तो इसी बात के लिए मैं आप लोगों के लिए इतना कुछ कर देती हूँ, आपके बिना कहे ही कर देती हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को subscribe कर ही लिया करो और अपने फ्रेंड्स के साथ सारे मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन भी शेयर कर दिया करो। बस यार ये छोटा सा काम तो आप लोग कर ही सकते हो अपनी दीदी के लिए, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को subscribe जिस जिसने भी नहीं किया है कर लेना, ठीक है। तो आज हमारा जो M.Sc 1st Semester Botany के अंतर्गत फोर्थ पेपर है, इसका नाम है प्लांट इकोलॉजी। और जिसने भी फर्स्ट, सेकंड, थर्ड के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चेक नहीं किए तो चेक कर लेना भाई लोग, क्योंकि वो जो क्वेश्चन मैंने आपको दिए हैं उनसे हटके आपको आपके एग्जाम में एक भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेंगे, इसीलिए बोल रही हूँ, ठीक है। बाकी जो न्यू लर्नर्स हैं उनको मैं बता दूं कि हमारा जो न्यू 2025-26 का सिलेबस है वो भी मैंने आप लोगों को चैनल पर अपलोड कर दिया है, सो चेक नहीं किया है चेक कर लेना, ठीक है। क्योंकि यदि आप लोगों का सिलेबस सेम होगा तभी आप इन सारे क्वेश्चन को कवर करोगे, अदरवाइज नहीं करोगे। तो जो botany का न्यू सिलेबस है वो भी मैंने आपको अपलोड कर दिया है। और साथ ही साथ आज हम हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम में जो है वो हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करेंगे। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक एक करके पांचों ही यूनिट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लोग देखने वाले हैं, जैसा कि सभी जो पेपर है उनमें हम देखते हैं, ठीक है। तो यूनिट फर्स्ट के अंतर्गत सबसे पहला one of the most important question है आपका जनसंख्या पारिस्थितिकी। एक बात और बताऊं मैं आप लोगों को, 50 के जब आप लोग सब, आ, सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करा दोगे तो आप लोगों को एक जो है वो सरप्राइज मिलने वाला है। तो फटाफट जो है वो 50 के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कराओ और 1 लाख सब्सक्राइबर पे आपको biggest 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 big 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 आपको जो है वो सरप्राइज मिलेगा जिसका आप लोगों ने सोचा भी नहीं है, ठीक है। तो उसकी पूरी तरीके से प्लानिंग चल रही है 1 लाख सब्सक्राइबर की, और 50 के जो सब्सक्राइबर्स हैं उसको जब आप कंप्लीट करा दोगे तो उसका सरप्राइज़ आप लोगों को रेडी है, ठीक है। तो जल्दी से सब्सक्राइबर कंप्लीट कराओ आप लोग और जो है वो सब आपका जो सरप्राइज़ है वो रेडी रखा है उसको लेने के लिए भी तैयार हो जाओ, ठीक है। तो यही मेरे को आपको जो है वो एक बात बताना था जो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो हमारा जो यूनिट फर्स्ट के अंतर्गत सबसे पहला मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जनसंख्या पारिस्थितिकी।
से आप क्या समझते हैं, इसकी विशेषताएं, महत्व एवं प्रकारों का वर्णन कीजिए। What is population ecology, explain its types and characters. ठीक है, ये क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है, पिछली बार भी पूछा गया था। सेकंड क्वेश्चन है, ये भी आपका इम्पॉर्टेंट है, जो कि है आपका आर के चयन, जिसको जो है वो इंग्लिश में कहा जाता है आर एंड के स्ट्रेटेजिस्ट। ठीक है, तो ये एज इट इज पूछा जाता है, इसमें जो है वो टिप्पणी करके आती है शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, समझाइए या टिप्पणी लिखिए। और ये जो टॉपिक मैं आपको बता रही हूँ हंड्रेड एंड टू हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहला है घनत्व एवं वितरण, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है डेंसिटी एंड डिस्ट्रीब्यूशन। दूसरा टॉपिक है आप लोगों का अंतःजातीय प्रतिस्पर्धा एवं स्वनियमन, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है intra specific competition and self regulation. Third topic है आप लोगों का जनसंख्या वृद्धि घातांक, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है population growth exponentials. Very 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 important है तीनों के तीनों आप लोगों के पॉइंट, और अच्छे से आप लोगों को कवर करना है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है टिप्पणी लिखिए। सबसे पहला है आपका पारिस्थितिक पिरामिड, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है इकोलॉजिकल पिरामिड। और सेकंड टॉपिक है आप लोगों का पारिस्थितिक घटक, जिसको इकोलॉजिकल कंपोनेंट कहा जाता है। ठीक है, और इसके कंपोनेंट के अंतर्गत आप बायोटिक और अबायोटिक यानी जैविक और अजैविक ये दोनों घटक को अच्छी तरह से कंप्लीट कर लेंगे, जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। और ये जो पिरामिड है इसके अंतर्गत ऊर्जा का जो पिरामिड है इसको बिल्कुल अच्छी तरह से कर लेना, जो कि आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है समझाइए। समझाइए में सबसे पहला है आपका उत्तर जीविका वक्र। ये जो आपका कर्व है ना, ये भी आपका पूछा गया था पिछली बार, मैंने देखा ये आपका 2022 में भी आया था और 23 में भी आया था, इसीलिए मैं आप लोगों को ये कर्व जो है वो लेकर आई हूँ, इसको अच्छे से कर लेना है। ठीक है, नेक्स्ट है आप लोगों का जीवन सारणी, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है लाइफ टेबल्स। और थर्ड है आप लोगों का मृत्यु दर। जन्म दर भले ही नहीं करना, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मृत्यु दर देख लेना क्योंकि आपके सिलेबस में हाईलाइट करके दी हुई है, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है मॉर्टेलिटी। ठीक है, तो ये पांच क्वेश्चन बेसिकली आप लोग कवर करेंगे जो कि एग्जाम में पूछे जाएंगे। इनको तो अच्छे से करना ही करना है क्योंकि आपका जो Paper-4 है प्लांट इकोलॉजी, इसमें भयंकर टॉपिक दिए गए हैं आप लोगों के। ठीक है, और इतना यदि आप नहीं करोगे तो आप खुद ही देखोगे कि आपके एग्जाम में ऐसे ऐसे टॉपिक आपको मिलेंगे जो कि जिनकी आपको समझ ही नहीं होगी। ठीक है, तो इसलिए जो जो क्वेश्चन मैं आपको दे रही हूँ केवल उनको कर लेना, क्योंकि Paper-4 जो है वो आपका लेंदी है और इकोलॉजी से क्वेश्चन आप लोगों के इजी नहीं बनते हैं, ठीक है। इजी नहीं बनते हैं का मतलब हार्ड भी नहीं बनते, लेकिन हाँ मॉडरेट क्वेश्चन यहाँ से आपके पूछे जाते हैं Paper-4 से। इसलिए बोल रही हूँ जो जो क्वेश्चन दे रही हूँ ना उनको ढंग से कर लेना, कोई भी क्वेश्चन को छोड़ना मत, नहीं तो आप सोचो कि आर के चयन है इसको छोड़ देता हूँ, तो यही क्वेश्चन आप लोगों को जो है वो टकराएगा आपके एग्जाम में, ठीक है। तो इसीलिए किसी भी क्वेश्चन को मत छोड़ना और सभी क्वेश्चन को अच्छे से कर लेना, ठीक है। इसलिए, इसलिए मैं आप लोगों को जो है वो थोड़े से ज़्यादा क्वेश्चन भी आप लोगों को लगते होंगे, 4-5 क्वेश्चन, तो इसीलिए मैं आप लोगों को लेकर आती हूँ ताकि ये जो क्वेश्चन है आप लोगों के एग्ज़ाम में कोई भी नया क्वेश्चन ना टकराए आपके एग्ज़ाम में, ये सारे क्वेश्चन ही दिखे आपको, ठीक है। इसके बाद चलते हैं हम यूनिट सेकंड की तरफ। तो जो हमारी यूनिट सेकंड है इसके अंतर्गत सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पादप समुदाय की विशेषताएं एवं विभिन्न गुणात्मक और संख्यात्मक लक्षणों का वर्णन कीजिए। पूछा गया क्वेश्चन है ये आप लोगों का। Describe the characteristics, features and different quantitative and quantitative characters of plant community. Qualitative और क्वांटिटेटिव दोनों कैरेक्टर्स आप लोगों को देख लेना है प्लांट कम्युनिटी के, साथ ही साथ इसके फीचर्स भी देख लेना है, इसमें डिफरेंस भी देख लेना है क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव दोनों ही कैरेक्टर्स के मध्य, ठीक है। दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ये आपका जो है वो, ये आपका जो है वो क्वालिटेटिव लिखा है, ये आपका क्वांटिटेटिव लिखा है, ठीक है। तो दोनों को ध्यान से देख लेना और अच्छे से कवर कर लेना। इसके बाद चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ, जो कि है विभिन्न एना विभिन्न एनालिटिकल लक्षणों को समझाइए एवं इनका उपयोग समुदाय अध्ययन में किस प्रकार से किया जाता है वो आपको जो है वो बताना है। Describe various analytical characters and their use for the study of structure of community, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है। Next one of the most important question, जितने स्टार लगाओ कम है, ये क्वेश्चन देखने को मिलता है। सबसे पहला है इकोटोन, इस पर टिप्पणी पूछी जाती है। इकोटाइप पर भी टिप्पणी पूछी जाती है। ये इकोटाइप और इकोटोन दोनों के दोनों एग्जाम में पूछे जाते हैं। और जातीय विभिन्नताएं जिसको इंग्लिश में कहा जाता है स्पीसीज डाइवर्सिटी, ये जो इकोटाइप है इंग्लिश में भी इसको इकोटाइप ही कहते हैं, और ये जो आप लोगों का इकोटोन है इसको भी इंग्लिश में इकोटोन ही कहते हैं, इसलिए मैंने इंग्लिश में नहीं लिखा है और एज इट इज़ ही एग्जाम में लिखा हुआ आता है, ठीक है। जातीय विभिन्नताएं इनको स्पीसीज डाइवर्सिटी कहते हैं, जो कि एग्जाम में पूछी जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है समझाइए। सबसे पहला है अंतर विशिष्ट संघ, जिसको इंटर स्पेसिफिक एसोसिएशन के नाम से जाना जाता है। दूसरा है नकारात्मक सकारात्मक संघ, जिसको नेगेटिव पॉजिटिव एसोसिएशन के नाम से जाना जाता है। दोनों ही वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है।
नेक्स्ट फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है आप लोगों का संक्षिप्त टिप्पणी लिखी हंड्रेड परसेंट इन चार टॉपिक में से दो टॉपिक आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है। सबसे पहला है जैव विविधता की अवधारणा, कॉन्सेप्ट ऑफ बायोडाइवर्सिटी। दूसरा है आपका समुदाय गुणांक, जिसको कम्युनिटी कॉफिशिएंट्स के नाम से जाना जाता है। थर्ड है आप लोगों का विभिन्नता के या विविधता के सूचकांक, जिसको इंडिकेट्स ऑफ डाइवर्सिटी के नाम से जाना जाता है। और फोर्थ है आपका एलोपेट्रिक सिम्पैट्रिक प्रजातिकरण, जिसको एलोपेट्रिक सिम्पैट्रिक स्पीशिएशंस के नाम से जाना जाता है। वेरी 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 इंपॉर्टेंट है और ये आप लोगों के एग्जाम में इस बार देखने को मिल सकता है, ठीक है, तो इसीलिए कर लेना। ये पांच क्वेश्चन हो सकता है यहाँ से छह क्वेश्चन भी हो गए हो यूनिट सेकंड से। फिर से कहूँगी प्लांट इकोलॉजी पेपर लेंदी है और नहीं करोगे ये सारे क्वेश्चन तो आप लोगों का एग्जाम में जो है वो पेपर सेकंड बिगड़ जाएगा, ठीक है। बाकी तीन अच्छे गए हैं तो चौथा के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, तो प्लांट इकोलॉजी के लिए थोड़ा सा मेहनत कर लेना क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन टकराएंगे यहीं से, इसीलिए बोल रही हूँ। चलते हैं थर्ड यूनिट की तरफ। जो हमारी थर्ड यूनिट है इसके अंतर्गत सबसे पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पादप अनुक्रमण क्या होता है, इसके कारण, प्रकार, टेंडर्स का वर्णन कीजिए। ये जो कारण, प्रकार और ट्रेंड्स हैं, ये जो ट्रेंड्स हैं ये ज़्यादा पूछे जाते हैं, प्रकार इतने नहीं आते हैं, कारण ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। तो देख लेना, कभी-कभी हम कहते हैं ना ये नहीं आता है वो नहीं आता है, वही पूछा जाता है, इसीलिए मैं आप लोगों को लिख कर लेकर आती हूँ जिससे कोई चीज़ मैं आपको बताने में भूल ना जाऊँ, ठीक है। प्लांट सक्सेशन क्या होता है, describe the causes, trends and types of succession. Next question है आप लोगों का क्वेश्चन नंबर सेकंड, संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। सबसे पहला है पारिस्थितिक तंत्र का विकास, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है इकोसिस्टम डेवलपमेंट। दूसरा है आप लोगों का चक्रीय और अचक्रीय अवसादन, जिसको साइक्लिक और नॉन साइक्लिक सक्सेशन के नाम से जाना जाता है। दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है। थर्ड क्वेश्चन है आप लोगों का प्राकृतिक मानव जनित पारिस्थितिक गड़बड़ी किस प्रकार से होती है, कौन कौन से कारण होते हैं, क्या कारण होते हैं, वो आप लोगों को जो है वो वर्णन करना है। तो ये जो आपका थर्ड क्वेश्चन है प्राकृतिक मानव जनित और पारिस्थितिक गड़बड़ी को समझाइए, एग्जाम में पूछा जाता है और इसको अच्छे से आप लोगों को कर लेना है। वीडियो को लाइक, चैनल को subscribe भी कर लेना यदि अभी तक आप लोगों ने नहीं किया है। चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है आपका क्वेश्चन नंबर फोर्थ, उत्तराधिकार प्रक्रियाएं। वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, उत्तराधिकार प्रक्रियाएं क्या होती हैं आप लोगों की, ठीक है। साथ ही साथ इसके प्रकार देख लेना, उत्तराधिकार सुविधा का तंत्र क्या होता है वो भी आप लोगों को देखना है, और साथ ही साथ इसी के अंतर्गत टॉपिक है आपका सहिष्णुता एवं निषेध का मॉडल।
जिसको टॉलरेंस एंड इनहिबिशन मॉडल के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो तीनों टॉपिक एक ही टॉपिक के अंतर्गत आपके कवर हो जाएंगे उत्तराधिकार वाले टॉपिक में, ठीक है। और इसको इंग्लिश में सक्सेशन के नाम से जाना जाता है। सभी कुछ देख लेना, यहाँ से क्वेश्चन पाँच नंबर का बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जो कि लास्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रतिरोध की अवधारणा एवं चरमोत्कर्ष, चरमोत्कर्ष दृढ़ता एवं लचीलेपन के सिद्धांत को समझाइए। इसके बाद इसी को इंग्लिश में कहा जाता है describe concept of climates persistence. ये जो क्वेश्चन है ये ज़्यादा नहीं पूछा जाता था, पहले तो कभी नहीं आता था, बट जब मैंने आपका 2023 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठाकर देखा तो वहाँ पर ये क्वेश्चन मुझे दिखा था। इसके अलावा ये क्वेश्चन 2018 में आया था, ठीक है। तो हो सकता है ये क्वेश्चन आपका इस बार आ जाए, आपकी मर्जी है, करना हो कर लेना, नहीं तो छोड़ देना, ठीक है। तो फिफ्थ क्वेश्चन ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। मैंने आपको बता दिया कब कब आया था, 2018 में आया था, देन ये क्वेश्चन आपका 2023 में आया था। इसीलिए मैं आप लोगों से बोल रही हूँ ये आप लोगों की चॉइस है, करो या ना करो। बाकी जो चार क्वेश्चन है ना, इनको तो छोड़ना ही मत, जिसमें ये जो उत्तराधिकार है ना, इसको तो अच्छे से रट लेना है, पाँच नंबर का क्वेश्चन है, और बाकी ये सारे क्वेश्चन। हुई हमारी यूनिट थर्ड कंप्लीट। चलते हैं यूनिट फोर्थ की तरफ। जो हमारी यूनिट फोर्थ है, इसके अंतर्गत पहला one of the most important question है खाद्य जाल, खाद्य श्रृंखला और ऊर्जा प्रवाह पथ। तीनों ही टॉपिक अलग-अलग है, तीनों ही टॉपिक आपके मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो खाद्य जाल को इंग्लिश में कहा जाता है फूड चेन, खाद्य श्रृंखला को फूड वेब और ऊर्जा प्रवाह पथ को कहा जाता है एनर्जी फ्लो पाथवे, ठीक है। तो तीनों को देख लेना है क्या होता है, किस टाइप से होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका प्राथमिक अवसादन के माप के तरीकों एवं विधियों का वर्णन कीजिए। Describe primary production method of measurements, ये भी इंपॉर्टेंट है। Third one of the most important question है संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। सबसे पहला है आपका ग्लोबल पैटर्न्स, जिसको वैश्विक पैटर्न के नाम से भी जाना जाता है। दूसरा है लिमिटिंग फैक्टर्स, जिसको सीमित कारक या सीमांत कारक के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट और फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है आप लोगों का पारिस्थितिक दक्षता की परिभाषा, कारक गणना अनुप्रयोग एवं इसकी खपत को समझाइए। Very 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 important question है। इकोलॉजिकल एफिशिएंसीज क्या होती हैं, इसको डिस्क्राइब कीजिए, इसको जो है वो डिस्क्राइब कीजिए, इसकी जो है वो definition, factors, calculations, uses and consumptions का वर्णन कीजिए, ठीक है। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है आपका यूनिट फोर्थ से, जो कि है आप लोगों का पारिस्थितिक तंत्र में ट्रॉपिक स्तर क्या होते हैं और ट्रॉपिक स्तर की जो संरचना है वो क्या होती है, कैसी होती है। इसमें डायग्राम करना पड़ेगा आप लोगों को।
इनफैक्ट जितने भी क्वेश्चन है मैक्सिमम क्वेश्चन में आपको डायग्राम्स मिलेंगे, तो अच्छे से सभी के डायग्राम्स कर लेना। ऐसा मत करना कि थ्योरी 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 रट लो और डायग्राम को छोड़ दो, ठीक है, तो नंबर अच्छे नहीं मिलते। अगर आप थ्योरी थ्योरी रट के लिख के आ जाओ और डायग्राम ना हो तो नंबर नहीं मिलते हैं अच्छे। इसलिए बोल रही हूँ प्रत्येक क्वेश्चन में, प्रत्येक क्वेश्चन में ना करो तो जो जो क्वेश्चन में डायग्राम है एटलीस्ट उनको तो कर ही लेना, ठीक है। Describe trophic organisation and structure in ecosystem, तो ये पांच क्वेश्चन आप कवर करेंगे यूनिट फोर्थ से। आशा करती हूँ क्लियर हुए होंगे। चलते हैं लास्ट यूनिट की तरफ जो कि है हमारी यूनिट फिफ्थ। यूनिट फिफ्थ से यदि मैं आपसे कहूँ कि एक क्वेश्चन आपको मैं ऐसा दे रही हूँ जो कि आप लोगों के एग्जाम में 200, 300, 400, 500 परसेंट छपेगा, वो है आप लोगों का बायोजियोकेमिकल साइकिल्स। इसके अंतर्गत nitrogen cycle, carbon cycle, phosphorus cycle, sulphur cycle, ये चार साइकिल जो हैं वो चैनल पर भी अपलोडेड है और जहाँ से आपको करना हो वहाँ से कर लेना, चित्र सहित करना, ठीक है। इसको जैव भू रासायनिक साइकिल के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो इन साइकिल्स को देख लेना जो कि आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाएंगे। और मैंने आपसे कहा कि यूनिट फिफ्थ के अंतर्गत एक क्वेश्चन यदि मैं आप लोगों से कहूँ कि जो कि आप लोगों के एग्जाम में पूछा ही जाएगा वो यही है आप लोगों का ये साइकिल्स, ठीक है। तो ये चारों साइकिल डिटेल में मैंने आपको एक्सप्लेन भी किए हुए हैं, चैनल पर आप लोगों को जो है वो वीडियो मिल जाएगा और मैंने आपको, अ, डायग्राम भी बताए हैं, वो डायग्राम भी आपको दिख जाएंगे, तो वहाँ से कर लेना। काफ़ी इजी नोट्स दिए, एक एक बार वीडियो देखोगे कंप्लीट होते चले जाएंगे ये सारे आप लोगों के साइकिल, इसीलिए कर लेना, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट आप लोगों के क्वेश्चन की तरफ। यदि आप लोगों को साइकिल चैनल पर ना मिले तो सिंपली आप जो है वो सर्च करना और botany Adda लिख देना, तो आप लोगों को ऊपर वीडियो आ जाएगी, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो कि है ऊर्जा प्रवाह एवं पुनः चक्रण मार्गों के मध्य संबंधों का वर्णन कीजिए। Relationship between energy flow and recycling pathway, one of the most important question है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का क्वेश्चन नंबर थर्ड, मिट्टी के भौतिक, रासायनिक, जैविक गुण एवं इसकी विशेषताओं को लिखिए। तो ये क्वेश्चन यदि आप लोगों को ना मिले तो मुझे नीचे कमेंट करके बताना, मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर दूंगी। बहुत इजी, अच्छा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, ठीक है। Describe physical, chemical and biological characters of soil यानी मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है पारिस्थितिक तंत्र में पोषक तत्वों का आदान प्रदान और चक्रण की प्रक्रिया किस तरह से होती है, समझाइए।
Very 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 important question है। Explain nutrients exchange and cycling in ecosystem. Next और फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है आप लोगों का वेरी इंपॉर्टेंट। सबसे पहला है आपको टिप्पणी लिखना है इनमें। सबसे पहली टिप्पणी लिखना है जलीय चक्र में, जिसको हाइड्रोबायोलॉजिकल साइकिल के नाम से भी जाना जाता है। दूसरा है मृदा प्रोफाइलिंग एवं इसका जैविक महत्व, इस पर भी टिप्पणी पूछी जाती है शॉर्ट टाइप क्वेश्चन के रूप में, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है soil profile and its biological importance. ठीक है, तो ये पांच क्वेश्चन बेसिकली आप लोग कवर करोगे यूनिट फिफ्थ से। अगेन मैं आप लोगों से कहूँ कि बायोजियोकेमिकल साइकिल्स कर लेना, एग्जाम में पूछे जाएंगे, एक्सप्लेनेशन वीडियो चैनल पर मिल जाएंगी। आप सिंपली सर्च करना और botany Adda लिख देना सर्च करते टाइम, जोन जोन से साइकिल आपको पढ़ना हो। ठीक है, बाकी कोई भी दिक्कत समस्या परेशानी आए मुझे नीचे कमेंट करके बता देना। अगेन मैं आप लोगों को याद दिला देती हूँ, वीडियो को लाइक, चैनल को subscribe कर लेना। ठीक है, फिफ्टी के सब्सक्राइबर्स पर आप लोगों को जो है वो एक सरप्राइज़ मिलने वाला है और वन लाख सब्सक्राइबर पर आप लोगों को जो है वो बड़ा सा धमाका मिलेगा। ठीक है, जो कि आप लोगों को देखने को भी मिलेगा चैनल पर। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। So thank you so much for watching, keep on learning.